नमस्कार, मैं राजमोहन तिवारी, आप देख रहे हैं Bihari news. विपक्ष के नेता तेजस्वी यादव द्वारा बिहार में हो रही कम कोरोना टेस्टिंग को लेकर लगातार आवाज उठाने का एक असर पिछले दो दिनों से देखने को मिल रहा है कि अब बिहार में कोविड 19 की टेस्टिंग 9000 से ज्यादा हो रही है। लेकिन टेस्टिंग बढ़ने के साथ ही बिहार में मरीजों की संख्या में भी भारी इजाफा दिख रहा है। कल जहां 709 नए कोरोना पॉजिटिव मरीज मिले थे, वहीं आज नए कोरोना पॉजिटिव मरीजों के मिलने का सारा रिकॉर्ड टूट गया है। आज बिहार में बारह नए कोरोना संक्रमित मरीज मिले हैं। इसके साथ ही अब बिहार में कुल कोरोना मरीजों की संख्या 16,305 हो गई है। बिहार में ऐसा पहली बार है जहां 1000 से ज्यादा मरीज एक दिन में मिले हों। फिर से लॉकडाउन लगने के बावजूद राजधानी पटना की स्थिति में कोई सुधार देखने को नहीं मिल रहा है। पटना से आज फिर 177 नए कोरोना मरीज मिले हैं। अब केवल पटना में कुल कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या अठारह हो चुकी है, जबकि बिहार के अन्य जिलों से भी कोई अच्छी खबर नहीं आ रही है। लगभग सभी जिलों से भारी संख्या में नए कोरोना मरीज मिल रहे हैं। अगर अन्य जिलों से जो नए कोरोना मरीज मिले हैं उनकी बात करें तो अररिया से 14, अरवल से 11, औरंगाबाद से 21, बांका से 4, बेगूसराय से छिहत्तर, भागलपुर से इक्यासी, भोजपुर से 40, बक्सर से 27, ईस्ट चंपारण से 13, गया से 34, गोपालगंज से 22, जमुई से 9, जहानाबाद से 14, कटिहार से 46, खगड़िया से 11, लखीसराय से 29, मधेपुरा से 6, मधुबनी से 6, मुंगेर से इकसठ, मुजफ्फरपुर से बहत्तर, नालंदा से अठहत्तर, नवादा से छिहत्तर, पटना से एक सौ सतहत्तर, पूर्णिया से सात, रोहतास से उनतीस, सहरसा से पाँच, समस्तीपुर से चौबीस, सारण से सैंतालीस, शेखपुरा से ग्यारह, शिवहर से तीन, सीतामढ़ी से तेरह, सिवान से अंठानवे, सुपौल से दस, वैशाली से छत्तीस और वेस्ट चंपारण से चौवन। विगत दो दिनों से बिहार में कोरोना की टेस्टिंग थोड़ी बढ़ी है तो मरीजों की संख्या में भी बढ़ोतरी होना तय है, लेकिन पिछले 24 घंटे में नए मरीजों की संख्या जो सामने आई है वो डराने वाली है और यह नतीजा है बिहार में अब तक कम टेस्टिंग करने का। अभी भी बिहार की जनसंख्या के आधार पर देखा जाए तो यह टेस्टिंग ऊंट के मुंह में जीरा के समान है। बिहार के कई नामी सरकारी अस्पतालों के वीडियो तक वायरल हुए हैं, जिसमें अस्पतालों में लचर व्यवस्था साफ नजर आती है। हालांकि स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे का कहना है कि वीडियो में जो दिखाया गया है वो सही नहीं है।
स्वास्थ्य विभाग और सभी अस्पताल पूरी तत्परता से काम कर रहे हैं। हालांकि बिहार का स्वास्थ्य विभाग और अस्पताल कितना तत्पर है, इसकी हकीकत उन्हें तो मालूम ही होगा जो बिहार के अस्पतालों में जिंदगी की जंग लड़ रहे हैं। हम उनके जल्दी ठीक होने की कामना करते हैं और जिस तरह से बसों में लिखा रहता है कि अपनी सामान की सुरक्षा स्वयं करें, उसी तरह हम आप सभी से अनुरोध करते हैं कि अपनी जान की सुरक्षा स्वयं करें, किसी अन्य के भरोसे ना रहें। जितना घरों में रह सके रहें, अगर बाहर निकल रहे हैं तो मास्क का उपयोग करें, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कर कोरोना की चैन ब्रेक करने में सहयोग करें, क्योंकि अब बिहार खतरे की रडार पर खड़ा है। थोड़ी सी भी लापरवाही बिहार के लिए खतरनाक साबित हो सकती है। खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।